तुम्रा जरा बिद्धाशागा इन्वार्सिटीर आंडारे फार्स्ट सेमिस्ट्रेस रुएन रोये छो आंडार नियू सिलेवास तुमा देर सबाई के साकतम जनाच्छी आसागोरी तुम्रा सबाई भाल रोये छो page chartatif चल्चनिकी कवे एकशाम हावए कि अबबार बोले तेच्छी एकशामार हावएना electionary परी कि एकशाम हावए आर एक टाइमे एकशाम नया तुम्रां जरा English major subject निये पोर छो तुम्रा सभाई जानो ज्ये istery Tut你わか mo तुमार नामबर स्कोरिंग्टा अन्याक्टा बेशी हवे एबंग आमी तो बोलेशी एजे आमी एकजाम सीरीज जे लांच कोरेशी तुमार जोदी एक लो कोरे जाओ ताहो लेकिन तुमार पार्ट फोर निया अलचना कोरवे एर आगे मी तीन्टे वीडियो अलेडी दिये द सुधु क्याना बोलबो जे सौट टाइप एवरिधिंग तुमार पेपार निये कोनो भवाई थाक बेना जोदी जश्ट देखे जाओ और सभाई के बोलबो तुम्रा जोदी तुमार जोदी चैनल देगे भालो लेगे थाके ताहले अभियासली सब्सक्राइब कोरे संगे अब बोजन्सों के सेयार कोरे दियो अमी बारे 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 बोलची रहां जाते अमरा इनभार्सिरी अंडर्यक्ट इंग्लिश मेजर बार इंग्लिश ओनर्स जे जे ताही बलोना का नो आमना जोदी आफ्टा फेमेली क्रियेट कोरती बारी बेसीकी चु कथा बोल बना सोजा आजकीर इनपोर्टेंट कोसेंस बलो देखे नेबो बेसीकीली सट टाइप कोसेंस एबों किछो साजेस्टिप कोसेंस पथम जे कोसेंटा आमरा दिये रेखे छी नेम अब दा फेमास ओमेन नोभेलिस्ट अब दा मीट नाइंटीन सेंचूरी फू वाज अल्सो एपोईट तो एंसर दा नेम कोंसांट इस एमिली ब्रॉंटी ता ओथर सेस अब दा इम्मोटल फिक्शन्स वार्क ओदरिंग हाईड्स ठीक आछे तुमानखे एटा मने राखते हावए एटा इंपटेनकोसेंट नेक्स्ट कोसेंस नेम एन कापिटल हुआ उची छी दो भूल होएंचे एन इता कापिटल करनेबे लेम धा पुय्egen बां बाय वायरन ओनuallyस्ट्राभिल इन्पर्टेंट कोस्टेंस ओन एक जाई गाए तो एसे छे तात जोने कोस्टेंटे द्याह होए से The name of the poem written by Byron on his travel is child herald's pilgrimage इन्पर्टेंट ओर्क वार्क एटा बाईरोन लिखे छेलें मेंचन में राखो नवाण तुमा मत लिक हो एक दो दो तो पर नवा लग're शोजा कोने लाग भे वासन चाल्ड righteous heralds pilgrimage होके न待 हो صिद्य कोर्षिटेल नंमर कोईब्म नेम ॉप शीन सरी नेम तू पोफे долot by hangen world yak तुमागे बोलचे जिखांटा वार्ट्सवादे दुटो पोयमेर नामूल लेको ते जिखांटा spiritual भाइ एस्थेटिक लेबलम्मेंटेर कथा बोलचे पथा हम कथा लिखबे दा पोयम्स वार्ट्सवाद्स आर the prelude and trinton एवे तुमादे प्रोबाबली सेकेंड से में हाईतों ट्रिंटन एवे बाथ हर से में इरोकम ठाकबे करण तुमादेर आगेर बाचे छीलो जानीना सिले बासको तो चेंज हावे बाट एई दुटो मने राखो spiritual development में देखते बाबे जुदी दुटो पोयम परो वार्ट्सवादे the prelude and trinton एवे ठेका छे next questions why is 597 AD important in 597 AD the Anglo-Saxons people were converted into Christianity एटा important होए छे एभाबी सट questions कोलो करा हावे next question mention two poetic plays by T.S. Eliot एटा खुब important questions T.S. Eliot थेके modern writers सो इकोसंटर कर जेते ही पारे वाग होए जावे questions था तो हम राख भे two poetic plays by T.S. Eliot a great name in modern English poetry are the murder in the cathedral 1935 and the family reunion 1939 एटा लास्टे डेट्टा मेंसर बार्साल्टा मेंस इजीली महने राखा जाए आपरा सबाई जाने second order 1939-1945 okay T.S. Eliot बोल्ले दुटो फोएमेर काथा मने राखते होए इडे गुरुत्तमुन नो वार्क जेते the murder in the cathedral and the family reunion okay next question आपर्से नम्रा देखेने बो who wrote Pamela एटा कुब इंपोर्टें who parodite Pamela in one of his novel so Richardson's wrote Pamela an epistolary novel epistolary novel माने बुझते बेले चो आशा कोरी जी लेटार फ़र में लिखा होए and Filding Henry Filding Parodise this Nobel in each Nobel Amela okay एटा अनेक बार इसे जो अनेक इंभार्सेरी तेगे तायामी दिलाम तुम्रा एटा मोने रेखो and what is Keenning and give to example of Keenning from Bule this is very very important for your upcoming examinations अभी बोलते ही पारी एकोसेंटर होई तो कोरे देवे तुम्रादे जानना वेट कोचे कोसेंटर तो ready रेखो निजे के एकोसेंटर टाकल करा जानना okay So Keenning is a special kind of metaphor Considerated artful in Anglo-Saxons poetry आम राजे रेटोरिक गोलो कोरे छेलामना Anglo-Saxons जे पोएम गोलो लिखा हो तो रेटोरिकल डिफाइस यूज करा जानना किनिंग So Keenning is a special kind of metaphor Considerated artful in Anglo-Saxons poetry It is picture metaphoric compound in old English that stands for a simple noun तुम्ही मने राग भे किनिंगे definitions सोजाग अथा जे सिमीली आमरा पोडे था की याकपन कारदीने यूज कोरे था की Metaphor, the camel is the heart of desert यूज कोरे था की Ornament Ornament मने बुश्टे बार चो जे यूज मेर अभेसी साजे तो देखते सुन्दोल लागे तेमनी फाबे language यामरा इसम आमरा इसम आम्नामेंट पोडे था की सिमीली कोरे था की Metaphor कोरे था की Irony कोरे था की किन्तु Old English से आमरा इसम आम्नामेंट वाभार कोरताम जेटा कीनिंग जेटा हईतो आराखन यूज करा होए ना कारण समस्तो ओर्नामेंट तो अप्टूडेट दरकार तात जोनो कीनिंग ता पेसिकली Old English से यूज करा होतो तो आमी डेफिनेशान इंटा बोल्लाम नेक्स जेटा दिये छे Give to Example of Keenning from Buld Buld थेके एरोकम आक्टा तुमाका वर्नामेंट खुजे बार कोरते बोल्छे जेटा कीनिंग ए एक्जाम्पल सो आमरे देखे नाबो Here are some examples of Keennings in Bulds together with their meaning in the epic point Hamlet bearers यूज करा हो जार माने की बाला तो माने हो कि इन्तु Hamlet bearers माने ओरियर्स के बाजाच्छे Sleep of the sword Sleep of the sword माने तुम्ही सोडे डगाई तुम्ही घुमिये गया चो माने की Death Death ना बोले आमरा Sleep of the sword Ring Griever माने एकी इं के बाजाच्छे The Sun के बाजाच्छे Actually, एक्ट ओर यूज करा हो जचे कि इन्तु Alternative meaning आपे पूट करा हो जचे जटा हार्स ओर बोले यूज करा हो जचे बोजाच्छा आलो बहे बट्टा कीनिंग एटा कि इन्पोर्टन रोचम बारे बारे बोलची इन्त पोर्सेंट आएले तुमांके boundary Next question Why does the wife of Bath mentions King Solomon? एटाव इन्पोर्टन यार कर एक बार कोसेंट तुमांके दिलाम हमी कोसेंट आगे थे के जानिये रगलाम तुमांके किन्तु कुरता हावे The wife of Bath claims that the practice of taking more than one husband और wife is acceptable तुमा पुरेच्व आशा कोड़ी जानवे गुलू As she can find no explicit biblical references that claims one should do otherwise So defend her positions The wife of Bath refers to King Solomon who had many wives and that it is better to marry than to burn एकोसेंट ना इन्पोर्टन आचे तुमारा देखेने भे एकोसेंट आशते पाने Next questions What is Herod? Herod is described as the greatest mead hall under heaven So it has been abundant for 12 years Grendel has attacked it every night attack कोरतो because he could not stand of celebrations from within So it is a celebration to be anand to be anand to be anand So Bulb and his man find it glorious after 12 years of attack Okay It is important Next question How old were the wife of Bath and Jenkins when they meet It is an important question He was only 20 and she 40 But she was always a lusty woman I am not sure Wipe of Bath and he thought he could handle his youth Okay So these 2 questions I have been asked which is very important I have seen the first question I have seen the first question I have seen the first question because I have seen the questions so I have seen the questions I have seen the next exam series probably 10 mark I have seen the question Just paper center smooth the questions I have seen the questions few important questions So attempt short note on the ruin and the wanderer Already answer I have already said because already you have checked the answer is written in the YouTube section Next 5 mark Give an account of the wife of Bath concept of marriage as depicted in the frolog important questions 5 marks describe the 4th husband of the wife of Bath particularly 5 marks and I have seen the philosophical notes I have seen the answer I have seen the important philosophical notes I have seen the exam series which is the questions So beautiful and the husband and the charge Next question that I have seen the questions I have seen the questions What are the answers you have been asked and I have seen the questions and you have seen the questions Who are the authors of the romance of the roses and the pierce plowman I have seen the answer Thank you so much once again I have seen the questions सिरीज प्लास सायेशन्स गुलो जिरी फालो करो तुमार इंग्लीज इस जी मेजुर पेपर है एक्टाव क्वेस्टन साइद बाहित्थे का आश्बेना थैंक्यू सो मच्छ सबाइकेई वाइन्स एगेइन